Hello guys, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा how to start a pharmaceutical company, कि कैसे हम दवा की कंपनी खुद की स्टार्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं पूरा डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन आपको कुछ मेन मेन पॉइंट्स ज़रूर बता दूंगा। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रिक्वायरमेंट, जी हाँ, सबसे पहले फार्मास्यूटिकल कंपनी स्टार्ट करने से पहले आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना होगा। Number one, company name. जी हाँ, आप कोई भी चीज़ स्टार्ट करेंगे उसके लिए आपको पहले उसके नाम की सिलेक्शन करनी होगी। सपोज़ आपका कोई भी कंपनी नेम हो ए बी सी, अगर आपने कंपनी नेम का चुनाव कर लिया उसके बाद ड्रग लाइसेंस नंबर, जी हाँ, जो कि दो प्रकार के होते हैं। Number third, sale tax number. Number four, F S S A I license in case of nutraceuticals या फिर फूड या फिर dietary supplement like vitamin minerals, ये सब etcetera. Number four, private limited company registration, आपको कंपनी की रजिस्ट्रेशन करना करानी होगी। नंबर फाइव, जो भी आपने प्रोडक्ट बनाना अपनी कंपनी में उसका ब्रांड नेम या कंपनी का ट्रेड नंबर नेम, फिर उसकी रजिस्ट्रेशन, ये सारा कुछ आपको कराना होगा। Number six, G S T number. ये थी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो कि आपको लगेगा ही लगेगा। नेक्स्ट, अब हम बात करेंगे कि क्या चीज़ और हमें लग सकता है। प्रीमिसेस, कहने का मतलब है सीमेंटेड एंड वॉल्स, फ्लोर, कि हमने कंपनी स्टार्ट करनी है तो उसके लिए हमें जगह का चुनाव करना होगा और उस जगह पे हमने कितनी फ्लोर बनानी है, कितना सारा कुछ जगह, ये सारी डिटेल्स की हमें ज़रूरत पड़ सकती है। नंबर टू, कम्पिटेटिव पर्सन। कहने का मतलब ये है, मान लो हमने कंपनी स्टार्ट कर ली, एक जगह का भी सिलेक्शन हो गया, उस जगह हमने सारे कुछ बना भी लिया, अब हमें लोड पड़ेगी एक फार्मासिस्ट की, फार्मासिस्ट या फिर एक्सपीरियंस पर्सन जो कि हमें गाइड कर सके कि हाँ हम ऐसे अपनी कंपनी को आगे चला सकते हैं। नंबर थर्ड, ऑफिस एसेसरीज, हमें ऑफिस की कुछ ज़रूरी चीज़ें, डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड, ये सारी चीज़ों के लिए भी एक पर्सन की नीड हो सकती है और ये सारा काम फार्मासिस्ट ऑफिसर का होता है। Number four, fridges and air conditioner, ये चीज़ें तो होनी चाहिए क्योंकि कुछ ऐसे मॉलिक्यूल होते हैं जो हम बाहर ऐसे नहीं रख सकते, उसके लिए हमें फ्रिज या एयर कंडीशनर में ही रखने पड़ती है। नंबर फाइव, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई, ये तो होना ही चाहिए ताकि हमारा जो भी काम होगा वो इसी की हेल्प से होगा। सो गाइज़, ये थी कुछ चीज़ें जो फार्मास्यूटिकल कंपनी स्टार्ट करने से पहले आपको जान लेना बहुत ज़रूरी है। सो गाइज़, अब तो आपको पता ही लग गया होगा कि एक फार्मास्यूटिकल कंपनी स्टार्ट करने के लिए आपको किन किन लाइसेंस की ज़रूरत पड़ सकती है और किस जगह आपको किन किन सामानों की लोड पड़ सकती है। सो गाइज़, अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को शेयर करें।